5 नवंबर 2021 से और 5 नवंबर 2024 के बीच ये 15 स्मॉल कैप फंड्स हैं जिन्होंने की एसआईपी के केस में यदि पांच हजार रुपए की एसआईपी की है तो पांच हजार रुपए महीने के हिसाब से एक साल में बारह पंजे साठ हजार गए, तीन साल में आपकी जेब से एक लाख अस्सी हजार रुपए चले गए। तो इन 15 स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ने सबसे ज्यादा रिटर्न निकाल कर दिए हैं। जिसने सबसे हाईएस्ट रिटर्न दिए निकालकर उसको मैं पहले दिखाऊंगा। और इन पांच हजार रुपए के एसआईपी से यानी कि एक लाख अस्सी हजार रुपए जो हमने किस्त जमा की है ना हर महीने के हिसाब से, ऐसा तो है नहीं कि एक बार इकट्ठे उठा के दे दिए भाई ले जाओ एक लाख अस्सी हजार रुपए, तो उस पर आपका फाइनल अमाउंट कितना बन गया केवल तीन साल में। अब ये डेटा क्यों दिखा रहा हूं, दस साल का डेटा मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, एक साल का, पंद्रह साल का, या जितना भी मैक्सिमम ड्यूरेशन का स्मॉल कैप फंड्स का डेटा अवेलेबल है वो भी दिखा दिया। और डेटा बार बार दिखाने का मतलब क्या होता है और डिफरेंट डिफरेंट टाइम गैप्स का दिखाने का मतलब क्या होता है। आज मैं डेटा दिखा रहा हूं, यही सेम कैटेगरी के सेम स्कीम्स का डेटा यदि आप एक हफ्ता बाद, पंद्रह दिन बाद, महीना दो महीने बाद देखोगे चेंज हो जाएगा। और कई बार काफी कुछ चेंज हो जाता है, परसेंटेज ऑफ रिटर्न बहुत ज्यादा चेंज हो जाते हैं। एक परसेंट का डिफरेंस भी आ जाए ना तो बहुत होता है, और दो तीन परसेंट का डिफरेंस भी कई बार देखने को मिल सकता है विद इन सिक्स मंथ और वन ईयर, ये कई बार चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो अभी मैंने आपको रिसेंटली ऐसा डेटा दिखाया था जिसमें से कि एक सिलेक्शन का प्रोसीजर बताया था आपको, एक तरीका बताया था कि यदि आप इन 2025 जो कमिंग ईयर है उसमें स्मॉल कैप कैटेगरी में निवेश करना चाहते हो तो वो कौन से फंड हो सकते हैं जहां से कि आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो उसमें मैंने आपको पिछले 10 सालों का डेटा दिखाया था, वो पीरियड का डेटा देखकर आपने बहुत वीडियो का अप्रिशिएट भी किया था। तो आज देख लेते हैं, और सारे जो रिटर्न है ना वो रेगुलर स्कीम्स के हैं। रेगुलर के क्यों दिखाता हूं ज्यादातर, वैसे मैं जब पोर्टफोलियो वगैरह कैलकुलेशन दिखाता हूं तो डायरेक्ट फंड्स के भी दिखाता हूं, कंसीडर भी करता हूं, लेकिन रेगुलर का दिखाने का मतलब ये है कि आज की डेट में भी मोर देन 80% लोग वो रेगुलर प्लान में ही कहीं ना कहीं निवेशित हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, रेगुलर में हो आप कंटिन्यू कीजिए, लेकिन इन्वेस्टमेंट करना जरूरी है। तो चलिए देख लेते हैं, तीन साल का डेटा है पिछला, 5 नवंबर 21 से 5 नवंबर 2024 के बीच का स्मॉल कैप कैटेगरी के टॉप 15 फंड्स यहां पर लिए गए हैं। तो यहां पर नंबर वन पर आपको देखने को मिलता है बंधन स्मॉल कैप फंड, जिसने कि एक्स I R R के केस में रिटर्न निकाल कर दिए हैं 43.38%। अब एक्स I R का जो रिटर्न होता है ना परसेंटेज, ये अलग होता है काफी एनुअल यदि सीएजीआर रिटर्न से कंपैरिजन करोगे। सीएजीआर रिटर्न क्या होता है कि हमने एक बार निवेश किया और वो पूरे साल कंटिन्यू हुआ है, लेकिन डिफरेंट गैप पर जो डिफरेंट टाइम इंटरवल पर जो इन्वेस्टमेंट होता है या कई बार रिडम्पशन होता है, जो उसका एक्चुअल एनुअल रिटर्न निकल कर आता है उसको बोलते हैं एक्स I R R. तो इस केस में 43.38% का रिटर्न दिया है, फाइनल वैल्यू बन गई है पांच हजार रुपए के एसआईपी की पिछले तीन साल में तीन लाख उनतीस हजार, यानी कि एक लाख अस्सी हजार के। और एक लाख अस्सी हजार बोलना बड़ी नाइंसाफी लगती है। क्यों लगती है? पांच हजार रुपए महीने की किस्त हमने दी है, और कुछ पैसे तो ऐसे हैं जिनको कि केवल एक महीना पूरा हुआ है, कुछ ऐसे हैं जिनको दो तीन छह महीने पूरे हुए हैं।
ऐसे करके हम टुकड़ों में दे रहे हैं। और यदि हमने यही पैसा उस समय डाल दिया होता तीन साल पहले एक लाख अस्सी हजार, तो कितना ज्यादा बन गया होता। तो ये लमसम और एसआईपी के बीच का गैप होता है, लेकिन हर किसी के पास पैसा होता नहीं है ना, बूंद बूंद करके घड़ा बढ़ता है। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है, थोड़ा थोड़ा करके निवेश करते रहिए और अपना पैसा कंपाउंड करते रहिए। दूसरी स्कीम है आईटीआई स्मॉल कैप फंड, छत्तीस दशमलव बासठ परसेंट का रिटर्न निकाल कर दिया है एक्सआईआर के केस में पिछले तीन साल में, और लगभग तीन लाख एक हजार इसने भी बना दिए हैं। एक लाख बीस हजार की ग्रोथ यहां पर भी देखने को मिल रही है। और यदि आप मेरी वीडियो को फॉलो करते हो, देखते हो, तो आपको पता है कि कंपाउंडिंग का बेनिफिट कम मिलता है। जब दस साल से ऊपर का टाइम हो जाता है तब मेजर मैजिक, जो एक्चुअल मैजिक है कंपाउंडिंग का या फिर जो इन्वेस्टिंग का बेनिफिट है, एक तरीके से बोलूंगा इन्वेस्टिंग का ही बेनिफिट है, कंपाउंडिंग तो तभी होगी ना जब आप इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू करोगे, तो वो मिलता है आफ्टर टेन ईयर्स। और जितना लॉन्ग रन कंटिन्यू करोगे उतना ही टाइम की वैल्यू ज्यादा है यहां पर, rather than the putting your amount of money. जितना ज्यादा पैसा डालोगे उससे ज्यादा यहां पर वैल्यू है आपके टाइम की, कितना लंबा समय आप इन्वेस्टेड रहोगे। तीसरे नंबर पर टाटा स्मॉल कैप फंड, इसने पैंतीस दशमलव नवासी परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए हैं लगभग, और दो लाख निन्यानवे ऑलमोस्ट तीन लाख रुपए इसने भी बना दिए हैं। चौथे नंबर पर Nippon India small cap fund पैंतीस पैंसठ के रिटर्न है, दो लाख अट्ठानवे हजार इसने बना दिए, ऑलमोस्ट तीन लाख के आसपास ये अभी ऊपर के चार पांच फंड, बल्कि देखिए नीचे तक आप देख लीजिए क्वांट स्मॉल कैप फंड इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर है, पैंतीस सत्तावन इसने भी रिटर्न निकाल कर दिए हैं, दो सत्तानवे इसने भी बना दिए हैं, तो ये भी काफी ठीक ठाक रिटर्न है। नेक्स्ट है Invesco India small cap fund regular, पैंतीस परसेंट के रिटर्न है, दो अट्ठासी नहीं दो पचानवे इसने बनाए हैं। फ्रैंकलिन इंडिया स्मॉल कंपनीज तैंतीस इक्कीस के रिटर्न है, दो अट्ठासी इसने बना दिए हैं। तो अभी तक लिस्ट में आपने देख ली छह सात फंड्स कितने बनाए हैं, पांच हजार रुपए के एसआईपी से ऊपर तीस परसेंट से ऊपर के रिटर्न है, तीस परसेंट से ऊपर के एक्सआईआर के रिटर्न है। और ये वो वाला समय नहीं था कि दो हज़ार बीस में हमने इन्वेस्टमेंट किया है, नवंबर दो हज़ार इक्कीस तब है जब मार्केट रिकवर हो चुका था, यानी कि जब बहुत मेजर फॉल आया था, उसके बाद मार्केट जब रिकवर हो गया था विद इन वन ईयर, उस समय ये इन्वेस्टमेंट कैलकुलेशन वहां से स्टार्ट हुई है। और यदि वहां से स्टार्ट करोगे कि मार्च दो हज़ार बीस या अप्रैल दो हज़ार बीस, उस समय जो पेंडेमिक कोविड का इनिशियल फेज था, स्टार्टिंग थी, तब मार्केट बहुत बुरी तरह गिरा था, उस समय निवेश किया होता, स्टार्ट भी किया होता, तो वहां से तो और ज्यादा इन्वेस्टिंग मतलब रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए bank of India small cap तैंतीस उन्नीस के रिटर्न है, इसने भी दो लाख अट्ठासी हजार बना दिए हैं। एचएसबीसी स्मॉल कैप बत्तीस बावन के साढ़े बत्तीस परसेंट के रिटर्न है, दो लाख छियासी हजार इसने बना दिए हैं। बाकी लास्ट के LIC HDFC small cap तीस सतहत्तर के रिटर्न है, दो उनासी इसने बना दिए हैं। सबसे लास्ट में यदि आप देखोगे तो कोटक स्मॉल कैप सत्ताईस दशमलव पिचासी परसेंट के रिटर्न दो लाख अड़सठ हजार इसने भी बनाए हैं। तो ये वो top fifteen small cap categories के फंड हैं जिसने कि लोएस्ट रिटर्न सत्ताईस दशमलव पिचासी percent in case of XIR निकाल कर दिए हैं एसआईपी के केस में, और हाईएस्ट तैंतालीस अड़तीस। और ऊपर वाले को छोड़ भी दो, मैं कभी भी हाईएस्ट जो दो तीन फंड्स होते हैं ना उनको कंसीडर करता ही नहीं हूं।
मैं मानकर चलता हूं कि that I am not that much lucky कि मैं हमेशा टॉप अच्छे बेस्ट फंड में निवेश कर लूंगा या कैटेगरी के अच्छे बेस्ट स्टॉक में निवेश कर लूंगा या बेस्ट प्राइस पर ले लूंगा। मैं अपने को ऊपर से नीचे ही मानकर चलता हूं कि टॉप टेन में कर लूंगा, दैट इज इनफ है ना। पच्चीस तीस फंड कैटेगरी में, हर कैटेगरी में पंद्रह बीस फंड तो आराम से मिल जाएंगे ना, तो उनमें से टॉप फाइव या टॉप एट से टेन में निवेश कर लेंगे, उससे हमारा काम बन जाएगा। हमें लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू रहना है, ठीक है। तो ये पंद्रह फंड की स्कीम थी। यदि आप किसी में निवेशित हो, इनके अलावा किसी में निवेशित हो, हो सकता है वो इस लिस्ट में अभी तो नहीं आया टॉप फिफ्टीन में, लेकिन ऐसी कोई जरूरी नहीं है, संभावना ऐसी नहीं है कि वो हमेशा इनमें नहीं रहेगा। जैसे S B I one of the top fund है, वो भी वो इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। एक्सिस का नाम शायद इसमें नहीं है, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर ये वीडियो को पॉज करके एनालाइज कर सकते हो। इस डेटा को दिखाने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं था कि जो फंड इसमें नहीं है उसमें आपको निवेश नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। कुछ पॉइंट्स में डिफरेंस रहा होगा, यदि एक हफ्ता बाद, पंद्रह दिन बाद देखेंगे, महीना बाद बाद देखेंगे, दो तीन छह महीने बाद देखेंगे, हो सकता है वो इन टॉप फिफ्टीन या अगर टॉप फाइव में आ जाए वो फंड आपका। लेकिन कोशिश यही करनी चाहिए जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है उसको देखते हुए, एएमसी की गुडविल देखते हुए, फंड मैनेजर का एक्सपीरियंस कंसीडर करते हुए, बाकी के पैरामीटर को कंसीडर करने की जरूरत नहीं है कि ये रेशियो इतना है, वो रेशियो इतना है। रेशियो चेंज होते हुए समय लगता है क्या? हमें चाहिए रिटर्न। रेशियो का मुझे क्या करना है? रेशियो सिलेक्शन करते समय ये अंदर की जो बहुत ज्यादा इन डेप्थ कैलकुलेशन है ना, उसको यदि समझने में लगोगे ना, मैं आपको पहले कई बार समझा चुका हूं कि शार्प रेशियो का मतलब क्या होता है, ये एक्स वाई जेड रेशियो का मतलब क्या होता है, या फिर टर्नओवर रेशियो से आपको क्या समझना चाहिए, तो वो हमारे हाथ की बातें हैं ही नहीं। क्या हम चेंज करेंगे किसी भी एएमसी का, किसी भी कैटेगरी का जो टर्नओवर रेशियो है, शार्प रेशियो है, वो मार्केट के अकॉर्डिंग, स्टॉक सिलेक्शन के अकॉर्डिंग बिहेव करता रहेगा। लेकिन एक अच्छी एएमसी और अच्छे फंड के साथ आपको लॉन्ग टर्म के लिए एसोसिएट रहना चाहिए, तभी आपके लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न बनेंगे। यदि जानकारी सही लगी है तो बाकी लोगों तक भी शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।